Shrimaan shrimati में केशव कुलकर्णी का किरदार निभाने वाले जतिन कनकिया ने टीवी इंडस्ट्री पर राज किया। लेकिन क्या आप जानते हैं, उनका एक्टिंग का करियर मात्र पाँच साल का रहा था। उन्होंने 41 साल की उम्र में पहला टीवी शो किया था। इस शो से उन्हें खूब प्रसिद्धि मिली थी। नब्बे का दशक न सिर्फ भारतीय सिनेमा के लिए बल्कि टेलीविजन के लिए भी बेहद खास रहा है। इस दौर में दूरदर्शन पर एक से बढ़कर एक पौराणिक, सामाजिक और कॉमेडी सीरियल्स आए। इन शोज को ऑडियंस ने खूब पसंद किया। इनमें से एक शो shrimaan shrimati था। इस शो की यादें आज भी लोगों के दिलों में बसी हुई है। दूरदर्शन के अलग अलग चैनलों पर इसका प्रसारण आज भी होता है। इस शो में केशव कुलकर्णी ने प्रमुख रोल निभाया था, जिसे काफी सराहा गया था। वह उस दौर के सबसे चर्चित और टॉप एक्टर थे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल filmy baatein को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें, ताकि आप तक हमारी इसी तरह की और भी नई नई वीडियोस आती रहें। केशव कुलकर्णी ने न सिर्फ टीवी पर बल्कि कई फिल्मों में भी कॉमिक रोल किए थे। केशव का किरदार निभाने वाले इस एक्टर का नाम जतिन कनकिया था। उन्होंने साल उन्नीस सौ चौरानवे में एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा। आपको जानकर हैरानी होगी कि उस वक्त वह इकतालीस साल के थे। shrimaan shrimati उनका पहला शो था। ये शो तीन साल तक चला। जतिन कनकिया ने कई और कॉमेडी शोज भी किए। किसी किसी शो में उन्होंने एपिसोडिक रोल भी किए। वह रियल लाइफ में भी काफ़ी खुशमिजाज शख्सियत थे। जतिन ने साल उन्नीस सौ सत्तानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे तक चार फिल्मों विश्वविधाता, खूबसूरत, हम साथ साथ हैं और त्रिशक्ति में काम किया। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने कॉमेडी शो यस बॉस में काम किया। उनकी कॉमिक टाइमिंग और हाजिर जवाबी का हर कोई कायल था। जतिन कनकिया को बेहतरीन कॉमेडी के लिए प्रिंस ऑफ कॉमेडी का खिताब मिला था। लेकिन किसे पता था कि लोगों को हंसा हंसा कर लौटपोट करने वाला केशव बहुत जल्द ही इस दुनिया को अलविदा कह जाएगा। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्हें खतरनाक बीमारी का पता चला। उन्हें अक्सर पेट में दर्द हुआ करता था, लेकिन उन्होंने कभी इस पर ध्यान नहीं दिया। जतिन कनकिया का पेट का दर्द बढ़ते वक्त के साथ तेजी से बढ़ता गया, साथ ही और भी समस्याएं होने लगी थीं। तब जतिन ने अपना टेस्ट करवाया। रिपोर्ट पर डॉक्टर्स को शक हुआ तो उन्होंने उनसे और टेस्ट करवाने के लिए कहा। जब रिपोर्ट आई तो सब चौंक गए। जतिन को खतरनाक पेनक्रियाज कैंसर हो चुका था। ट्रीटमेंट चला लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। छियालीस साल की उम्र में 26 जुलाई 1999 को उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल filmy baatein को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें, ताकि आप तक हमारी इसी तरह की और भी नई नई वीडियोस आती रहें। Thanks for watching.